बड़ी खबर सुभा की चीन ने आखरकार दिखा दिया है कि वो भारत का दुश्मन नंबर बन है पूर्वी लदाक में पीछे हटने के वायदे से पलटने वाले चीन ने बाचीत के लिए गए भारतीय सैनिकों पर हमला किया जिसमें 20 सैनिक शहीद हो गए है बड़ेश मत्राले और भारतीय सेना के बयानों ने चीन को कटगरे में खड़ा कर दिया है वहीं भारत के जवाबी हमले में चीन के 43 सैनिकों के मारे जाने या फिरखायल होने की भी खबर आ रही है और इस बीच ये भी बता दे कि ITBP ने भारचीन सीमा पर सभी पोस्ट को अलर्ट जारी कर दिया है उत्राखंड, हमाचर प्रदेश, अरुनाचल, लदाक में भी सभी पोस्ट को अलर्ट जारी किया गया है सभी 130 से ज्यादा BOP पर अलर्ट किया गया है चलेंगी सीधा, मंजीत में की इस वक्त हमारे साथ धार्चोला से जोड़ चुक है मंजीत जाना है चाहेंगे अभी फिलाल हालात क्या है क्योंकि कल की जड़ब के बाद अभी वहाँ पर तस्वीर क्या दिख रही है नवजोद जबर्दस तनाव है पूरी लद्दा के गलवान नाला इलाके में दोनों जो पंदरा तारीक देर रात की घटना है उसके बाद से और इस वक्त अगर भारते सेनिकों की बात करें जो पार्थिव शरीष हैं लेह लाया जाएगा जहां पर अंतिम सलामी दी जाएगी लेकिन गलवान नाले के आसपास सेना की मुस्तधी है और चीनी सेना भी हमार मुस्तध है कल चीनी सेना की तरफ से अपने जो उनके जो सेनिक मारे गए हैं से ज्यादा उनको निकालने के लिए हरिकॉप्टर की भी मदद ली गई थी लेकिन अभी हमारी तरफ से कर बात की जाए तो जो टॉप कमांडर्स हैं वो भी मौके पर मौजूद हैं और यहाँ पर दिल्ली में थोड़ी देर बाद दस बजे रक्षामंतरी राजिनाद सिंग भी बैठेक लेने वाले हैं तेनों सेना परमुकों और सीडियेस के साथ लेकिन सेना ने कल देर शाम अपने स्टेट्मेंट में भी इस बात को साथ किया था नव्योद कि हमारे जो बीस सेनिक मारे गए हैं और इस वक्त जो सरत पर हाथ हैं उन सब के बीच सेना पूरी तरसे मुस्ताइद है और एक भी इंच जमीन को लेकर सेना पीछी नहीं एटे बिल्कुल लेकिन बड़ा सवाल तो यही है ना मंजीत की देखे जिस सरीके से 6 जून को तो यही तैह हुआ था कि बाचीत के जरीए मामले को सुलजा जाएगा हमारी तरफ से तो बाचीत के जरीए मामले को सुलजाने के लिए कदम आगे बढ़ रहे थे लेकिन उधर चीन पूरी तयारी के साथ बैठा था अब बड़ी बात यह है कि केंद्र में भी इसको लेकर अब बाचीत हो रही है हमान्चों हमारे से उग्यूस पर नजर बनाये हुए हमान्चों कल भी मैरतन बैठक के चली है रात भायर प्रधान मंत्री और ग्रह मंत्री दोनों की बीच अल चैन्र मोदी के साथ ग्रह मंत्री अमिट शार, रक्षा मंत्री राजनास सिंग, वित्व मंत्री निर्मलासी तरामर और विदेश मंत्री सजय शंकर, उनके बीच में गहन चिंतन हुआ और जो पूरी सिटुएशन थी उसको लेकर विदेश मंत्राले की तरफ से भी और रक् कूटनितिक स्थर पर भी इस मामले को उठाएगा और यह बतायेगा कि चीन किस तरीके से जो है वो बात्चीत के जरिये पहले मामले को सुझाना चाहता था लेकिन अब जिस तरीके से उसने हमारे सैनिको पे हमला किया और हमारे सैनिकों के साथ जो है इंज़िरी हुई है और अब कूटनितिक स्थर पर भी भारत इस पूरे मामले को उठाएगा ये कह सकते हैं कि भारत ने पूरी तरीके की तैयारी कर ली है दोनों स्थरों के उपर ना तो सैना पीछे हटेगी और डुपलिमेटिक स्थर के उपर जो है वो भारत चीन को एक्सपोज करेगा अलाकि तैयारी मंजीत पहले से भारत की तरफ से भी ती क्योंकि अगर चीन में देखा जाया जिस तरीके से बॉर्डर पर तैनाती हुई भारत ने उतनी ही फोर्स उसको वहां तैनात किया लेकिन अब IDPP ने भी कह दिया है तमाम जुतने भी बॉर्डर जो चीन से लगते हैं वहां पर भी अलट ज़ारी किया गया है नमजुद मैं इस बक्त धार चुला हूँ जो चीन से लगने वाली सरहद है यहां पर भी पिछले दो दिन से देखें और खास्तों से कल की घटना के बाद सेना की जो आवाजाही है वो बढ़ी है हालां कि पहले से ही क्योंकि भारत क को चीन की सेना की इस बात की आशंका थी और नसिर्फ पूरवी लदाग बलकि हिमाचल उत्राखंड सिक्कीम और रोनाचल तक लगने वाली जो सरह थे चीन से उस पर अत्रिक ब्रिगेड लगाई गई थी सेना की टेनाती की गई तो वो आशंका और सेना जैसे जो जो तैया सेना की इस तरह की टैयारी इस वक्त की हुई है और इस तरह का जब्रक्तत तनाव ज़ून 20 कर्दख के लिए जग्राá और चींध को पंगत तरी की जवाब दिया जाए जाएका और जो हरकत बाचीत के लोकल कमांडर स्तर की बाचीत नवजोद 15 तारीकों चल रही थी उसके बाद चीन की तरब से बाचीत के बीच में वहां पर कुछ मुमेंट हुई जिसका जबाब भारते सेना ने इस तरह से दिया हालां कि भारते सेना को इसमें काफी नुक्सान उठाना पड़ा